अब आज का जो राइड है अमारा उपटना से उरंगाबाद में होने वाला है यानि कि आज हम जा रहें अपने घर रास्ता और बिहार में और गावाद जाने वाला रूट है आपको ऐसा लगी नहीं रहोगा कितना हराब हरा है हो रही है दोस्तों अब हम दोग चेक तो दोस् देखिए पुरा रीम बगेरा सब तूट चुका है पुरी तरह से गाड़ी आगे से पुरी तरह से हमारा एवेंजर डेमेज हो चुका है कर दोस्तों मेरा नाम सोनु कुमार और आप देख रहे हैं सोनु दर राइडर चैनल देख रहे होंगे हमारा एवेंजर टूट्वेंटी क्रूज यहां पर रेडी है अब थोड़ा सा इसको हम साफ कर देते हैं हलका भूल का धूल इस पर पड़ गया है और आज मैं आपको बत पटना से और अंगावाद वाला रूट में होने वाला है यानि कि आज हम जा रहे हैं अपने गाड़ी को मैंने करीब-करीब साफ कर लिया जैसा कि आप देख रहे होंगे अब हलका पूल का धूल है उसको धुलवा देंगे साइड वाला दोनों चका हमारा रेडी है सब ची है यानि कि 70-80 km लगभग आज इस गाड़ी को चलना है एक बार में तो सराची जोके है वे साखे वगरा मैंने रख लिया है अब चलिए हम बैठते हैं और राइट को स्टार्ट करते हैं कि ठीक है कि ठीक है कि अब चलिए दोस्तों राइट को स्टार्ट करते हैं हर हर महादेव के नाम के साथ बोलिये हर हर महादेव और देखिए हमारा राइड श्टार्ट हो चुका है अब यहां से हमें सबसे पहला काम वे हैं कि आंटी के रूम पे जाना है और आंटी के रूम पे जाके वहां पर कुछ समान रहा किया था रात वाला रात में हम लोग का पार्टी हो रहा था तो उसका कुछ समान बचा हुआ है तो उसको आंटी के रूम पे छोड़ देना है और उसके बाद हम लोग घर के तरफ निकल जाएंगे तो आंटी के पाद जो समान देना था हम लोग दे चुके हैं अब हम लोग नीचल चुके हैं घर के लिए मौस हम देख रहा होंगे काफी प्यारा किया हुआ है यानि कि ध अधर का जो रास्ता हुआ आपको दिखाएंगे यह भी दिखाएंगे कि वहां पर रोड कंडिशन आपको किस तरह का देखने को मिलने वाला है मैं आपको बता दू कि हमारा फर्स्ट ब्लोग है मोटो ब्लोग जिसमें मैं आडियो के साथ आपके सामने आया हूँ तो हो सकत देखें हमा चुके हैं दुर्गा मंदिर जैसा कि आप देखेंगे जय माता दिख और हमारा राइड अब स्टार्ट हो चुका है माता के असरवाद से अभी हम चुर्ण इटाल पूल पे चहड़ चुके हैं तो अभी है हम सामने वाला फ्लाई ओबर पर आप देख रहूंगे यहां पर आपको हनुमान मदिर देखने को मिल जाता है तो अभी हम उसकी आपको सामने वाला ओबर भीच पर आप देख रहे हैं यहां से अभी हम क्रोस कर रहे हैं और हम जा रहे हैं कहां जैसा कि आपको बताया और अधोले देखने को मिलेगा साथ में एक सप्राइज है आप लोग के सामने जो कि मैं आपको आगे नेश्ट वीडियो में रिविल करूंगा काफे बहतरीन सर्प्राइज मैं आपके लेकर आया हूँ अब हम जीपीओ गॉलंबर के पास है और यहां से हमें सिधे लेना है अब हम आगे हैं चनाकिया ओटल के पास जो कि आप देख रहा हूंगा उसके सामने वाला जो फ्लाइओबर उस पर जो मोड है वहां पर यहां से हमें ले लेना है लेफ्ट क्योंकि हमें जाना फुलवारी सरीफ की साइड तो देख रहा हूंगे सामने आपको बोर्ड दिख र एरपोर्ट भी आपको सामने ही मिलेगा किसी रास्ते में अगर आप पट्टा से नहीं कर रहे हैं तो कि या प्यारा मौसम किये हुए यार कि देखें यहां पर आम का श्टॉल लग चुका है कई सारे काफी बेहतरे मालदा हाम रखे हुए हैं प्यारे प्यारे मूं में पानी आ जा रहा है मौसम तो इसकदर खराब है कि लग रहा है कि हम लोग बारिस के चपेट में आवी सकते हैं यहां पर देखिए एक चोरहा है जो स्री लालू परसाथ जी ने बनवाया यहां पर उनका नाम लिखा हुआ है इस चोरहे पर आप देख रहा होंगे जो मूर्ती है वो इसारा कर र आप औरउंगबाद साइड में जा है दो उनके हाथ के सारे के तरफ आप यहां पर चल देजियें तो इनकेसारा इदर की तरफ हैं वी तरफ चलते हैं देखिए साइड में आपको यहां पर स्ट लगा हुआ है मौन कई मश्याम का आव कर द청 रहा है- यहां-की-ति-दो तो चलिए अभी हम लोग औरंगाबाद साइड औले रोड में निकल चुके हैं आपको दिखाएंगे कि किस रास्ते से रहें तो अरंगाबाद वाला रूट में जाने के लिए आपको तरह कई तरह कई तरह कई सारे रास्ते हैं जैसे कि आप बीटा होके भी जा सकते हैं यहां जहां पर है उसी के बगल से एक नहर गया है जो कि सीधा आपको अरवल और आगे आपको लेके चला जाएगा और हमारा जो घर हो अरवल जिला में पड़ता है तो मैं आपको दिखाऊंगा क्यों रास्ता कैसा है और किस तरह से हम उसमें जाएंगे और उसका रोड का जो अफिस है और यहीं से आपको बिहार का जो भी मौसम विभाग का जो न्यूज होता टेली कास्ट किया जाता है यहीं से इनफॉर्मेशन उठाया जाता है और इसी के जश्च सामने आपको महावीर कैंसर सस्थान देखने को मिलेगा जो कि मैं अभी आपको दिखाता हूं तो डिटेल में देने की कोशिश करूँगा तो आप हम लोग निकल चुके हैं कहां से महावीर कैंसर सस्थान से आगे की तरफ तो देखिए यहां पर गुलंबर है गुलंबर से आपको राइट होखे सामने वाला रोड ले लेना है यहां पर दो रोड आपको दिखने को मिलेग इसाप रोड है चिकना रोड है और हो भी चिकना रोड यहां भाई जी लगा चुके हैं जाड़े लगा हुए अभी हमने पटना में फर्स्ट बार मैंने नोटिस किया कि एवेंजर में साइड़ विल लगा हुआ जास हमारा ही whether दोनों तरफ ऐसा ही उसमें भी लगा हुआ लेकिन वो एवेंजर 150 था हमारा 220 कुरूज है 150 था साय तो यहां पर आप देख रहोंगे एक बोड मारा हुआ जिसनों आपको बताया जाता है कि अगर आपको एंस की तरफ जाना है तो एक किलोमेटर आपको इधर लेफ्ट की साइड जाना होगा नौबत पूर भी इधर ही है और अंगाबाद भी इधर ही है जो कि 123 किलोमेटर है तो मैं भी लूंगा लेफ्ट यहां से आगे जो पूल आप देख रहे होंगे उसी के जस्ट नीचे से आपको यहां पर लेफ्ट ले लेना है मैं आपको बताया था अभी थुआ दिर पहले कि वहां से दो रास्ता था फ काफी चिकना है यहां पे आप अराम से काफी कम समय में आप एमस के पास पहुच सकते हैं वहां से आप नौबतपुर के रास्ते आप औरंगाबाद की दरफ निकल सकते हैं तो वहां पर हाइवे भी है हाइवे के थुरू भी आप जा सकते हैं मैं आपको नहर के रास्ता दि है और इस राष्टे से जिस राष्टे से मैं आया इस राष्टे से भी आप एमस के पास पहुच सकते हैं कि 23, 24, 25, 76, 77, 28, 70, 80 पहुचेगा या नहीं 29 और 80 km per hour के स्पीड से हमारा पाइक अभी चल रही है अब है आप लोग के पास बहुच चुक्य है आप देख रहों गे इधर की तरफ आपको एंस देखने को मिलेगा जो गुलंबर लेफ्ट मुल जाते हैं तो आप एमस के पास चला जाएगा फुलवारी से निचल जाएगा नौबदपुर और अगर आपको अरवल जाना है तो यहां से आपको राइड साइड लेना होगा अब यहां से भी दो रास्ते हैं वह मैं आपको दिखा देता हूं से पहले तो ट्रक सकते हैं दूसरा जो रास्ता है और यहां पर आप देख रहोंगे नहर वाला रास्ता यहां से आप नहर की तरफ जा सकते हैं तो हमें यहां से एक और यो बिस्किट लेना है जो कि मैं पर्सेज करने वाला हूं और उसके बाद मैं यह वाला रस्ता लूँगा जो कि जाएग में आपको कभी भी ट्रेवल करना है तो कौन से माध्यम को यहां पर ले सकते हैं कि कौन से ट्रांसपॉर्ट माध्यम आप एक है जो पटना महाविर मंदर से आगे जीप्यों गॉलंबर आईये और जे पियो गूलंबर से आप चनाखिया टावर के बीच में जो रास्ता है उस के एक लांकर पिया लाइन की तरफ उस तेंट से आपको विंगर देखने को मिले चाला यह से आपको करीब 500 रुपया 200-200 रुपया आपको अरंगावाद पहुचा देगा एसी गाड़े में अगर आप आप नॉर्मल पॉचा देगा इसी रूट से गुजरती है विंगर और काफी कम समय में और आपको फिल भी नहीं होगा कि कितना जल्दियां पहुच गया है क्यो तो आपको कोई दिकत नहीं होगा यह तो हो गए पहला चीछ दूसरा चाईस यहाँ से आपको आपको प्लोरो बगेरा या बिंग या विंगर गएगर आप को देखने कें जाता है I Aign Dhand Give Girls Heart घानते हहंसे अगर जानते होंगे कौना अगर तरफ से आपको प्लोरो असकारपियो और विक्टा यह सारा चीज आपको देखने को मिलेगा इसी रूट में जो कि पटना से अरवल जाता है पटना सोरंगा बाद जाता है या तो आगर आप यहां से लेना चाहते हैं जीपियो गुलंबर के पास से तो यहां से भी आप ले सकते हैं तो यह दो माधिय बस आपको देखने को मिल जाते हैं एसी और नानेसी दोनों तो आप इस रास्ते में ट्रेवल कर सकते हैं लेकिन आगर आप छोटे गाड़ी किसे ट्रेवल करना चाहते हैं तो आपके लिए मैंने बेस्ट आप्शन बता दिए और आभी हम जिस वहान के बात बोर रहेते वि झाल आपको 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 और तुछ से साम मंदे विछ एके तुछ से हम प्यार ले करें मैं है पुमार, ओ मेरी महलुपार मैं है पुमार, ओ मेरी महलुपार नवद पूर साथ किलमेटर मैं आ ओ रहा हुआपस मेरा इंति जार करना मिरा ओ रहा हुआपस मेरा इंति जार करना तुझे सामने बिछाके तुझे से हत्रार करना महभूबा, मेरी महभूबा मेरी महभूबा मेरी महभूबा क्या लोकेशन है यार ऐसा लोकेशन में कुमने का मज़ा ही कुछ और है आज का जो मौसम है वह हमारे साथ है हमारा साथ दे रहा है और काफे ठंधा मौसम किये हुए है तो ऐसे तो इधर काफे दिनों से इतनी गर्मी बढ़ रही थी जिसका कुछ कहना नहीं है आज मौसम विदम मेरे साथ है क्याज हम ट्रेवल करने वाले थे और मौसम भी हमारा साथ दे रहा है आप देख रहा हूंगे जितने भी आसपास पेड़ आपको दिख रहा होगा सब हरा भरा आपको यहां पर दिख रहा होगा आज के ब्लॉग में दोनों साइट से पेड़ बीच में रास्ता काफी चिकनासा रोड काफी मस्त है इस रूट का आप तेड़ घंटे में आप आउच सकते हैं यहां से जो हमारा घ्र गाउं है वहां पर मैं तेड़ घंटा में पहुंच जाता हूं आपको यह नवबतपूर से बजार दिखेगा जो कि छोड़ा सा बजार है अभी हम लोग नवबतपूर आ चुके है और तिसे हम यहां से यह जुआ पकड़ेगा यह भी एक रूट है जाने का मैं इस रूट को पकड़ता हूं सुरू से कि अरे बेगवा गिर जाईती तो कभी है ने कभी है ने कि ससार जाईती ना चिकनाई से तो यह नवबतपूर का लग है जो कि आप देख रहे होंगा और यहां से अभी हमें नौबतपूर हम लोग छोड़ चुके हैं और इसके आगे हम लोग निकलने वाले हैं सामने आप तो इसके साथ हैं जैसीवी की खुदाई आपको देखने को मिलेगा फिलाल हम जैसीवी की खुदाई नहीं देखना तो मैं साइट से निकल लूगा आपको देखना है तो आप जैसीवी की खुदाई देख सकते हैं अब यहां पर मैं गेर बढ़ाता हुआ गाड़ी को थोड़ा सा स्पीड करता हुआ निकल रहा हूं इदर कुछ सलम से लोग पसे हुए हैं यहां पर स्कूल है और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं ना नहर ओला रोड ले रहा हूं तो आप नहर यहां वहां आपको देखने को मिल रहा होगा है मौसम अज काफे मस्त है अब नौबदपूर था नौबदपूर से आगे आप आपको बिक्रम मिलेगा अभी हम बिक्रम की तरफ आप जाने वाले हैं मेरा एंड़े जार्ट आपको लगी नहीं रहाँ कि बिहार का रस्ता है और बिहार में और और वरंगा पास जाने वालाइं रूट है आपको ऐसा लगी नहीं रहोगा तेक्रहं कि किपना हराभरा है अभी तो परसाद आई भी नहीं है अभी तो जून का महीना चल रहा है, और मैं अभी गुजर राओ करी टाइमिंग हो रहा होगा अभी नो बजे क्यास-पास नो बजे सुगा की टाइमिंग है अब देख रहा हूं कितना हदा भड़ा हाद चीज दिख रहा है इसमें दो चीज का काफ़ी ज्यादा है एक रात्थ में वारी सुई है कि मॉसम फंडा है और दूसरे वारीष से quand we have a भडल भी चाया हुए देख रहे हैं इसफा स होजसे डूपा नहीं होने के वाजे से काफ़ी प्यारा मॉसम किए हुए है कि हमारा प्लोग आप Eğer क्वेश्री नापको लग रहा होगा है नोगा कर दोस्तों जैसे कि मौसम का ज्यादा होगा थंडा किये हूए पानी पड़ सकता है कि पानी हमारे उपर तो नहीं पड़ा तेकिन हमारे पहले इस रोड पर पड़ चुका है जैसा कि आप देख रहोंगे भींगा हुआ रोड है इधर के जितने भी पेड़ पगे रहा है सब चीज आपको भींगा भींगा दिख रहा होगा क्योंकि इधर काफी मातरा में बारिस को बताया था कि आज हमारे उपर महादेव की किरपा है तो सही में है आज इसने से हम लोग बुचर रहे हैं आप देख रहा होंगे महावलीपूर पहूंच भी चुके जीरो किलोमीटर महावलीपूर दिखा रहा है अभी हम जैसा कि आपको बताये थे कि नाले के रास्ते से है नहर के रास्ते से हैं इसलिए यहां पर मार्केट नहीं देखेगा महावलीपूर जो मार्केट है वह आपको एनेच पर दिख जाएगा नेशनल हाइवे पर तो इस तरह का है मौसम पानी देखिए काफी मत्रा में पड़ा हुआ है पूरा इदर किचड किचड हो गया है यह तॉआ है लगा आज पर अब शनकल क करके गया यह है वो अब करें पूरेहर चलता रहे चलता रहे चलता रहेख Wagah को और भी दिखा पता लेकिन को प्रो में बैटरी ना होने की वज़़ा से मैं नहीं दीक आप आ रहा हूं तो फिलाल के लिए हम स्कॉफ करते हैं कि इधर बारिश भी हो रही है दोस्तों अब दोस्तों हो गया है है भी वाला क्या करें पहला राइट था और पहले दिन हो गया हुआ है और ज्यादा तो खेर शरीर में नुक्सान नहीं हुआ है बहान को भी हल्का प्रुका छिला गया है हाथ और गाड़ी का ही नुक्सान काफी ज्यादा हुआ है देख रहे हैं पूरा मिटिगार्ट वगएरा सब चीश तोड़े हुए है रीमों सब बदला हुआ एक बड़ा सा गाड़ी आया था वह स्टेंट कर दिया मतलब गलती हमारा ही था थोड़ा सब बारिस हो रहा था इस बज़े से नजर नीचे होगा उसी दोरान लग गया कसके तो खेर कहिए कि जो चका था चार चका के था इसलिए गाड़ी फेकाया नहीं गाड़ी बच गया उसके बज़े से हम लोग बच गए नहीं तो आज तो कल्यान नहीं चीत था तो यही कंडिशन है फिलाल गाड़ी का जो कि आप देखी रहा होंगे काफी बुरा इस्तिती में हमारा एवेंजर टुट्वेंटी क्रूज बहुत बुरा लग रहा है दोस्तों आब इसको ले ज ऐजिशना बतावी स्टिवाद कर लागो में यहीं था बाल रहा है जो लोग मारवा वा लगिन बाल रहा है लेकिन अगली नहीं को कर देखी हां कि अई चल गरान आपा दिक रिखाने पीक अब लियाबा तो आप अधिक अध़ाईएव मॉका कषधा उठा उठा ना अमने पाइले राइट पाइले थोचन हो गया अगार लवा है इना तो हाव कासा को आगार शकुर कर दो हमार साल कर दो होचा है कि अगार लग्टी अगार शके बार्ड कासा रा क्या दोल आप मेशने शकार दोलो आपका कर दो कि अग्टी कि अगार हुआ है